व्रत और उपवास का महत्व हमारे जीवन में बहुत है। हम लोग इसे शुचितापूर्ण पालन करने का प्रयास करते हैं, लेकिन व्रत से शारीरिक और आत्मा की शुद्धि भी होती है। व्रत रहने से लोगों के शरीर में जो अनावश्यक विकार होते हैं, वो दूर होते हैं और संयम पर उनका काबू रहता है। वे अपनी इच्छा अनुसार जो चाहें वो कर सकते हैं। लेकिन सिर्फ़ खान पान और विशेष त्योहारों पर ही व्रत नहीं रहना चाहिए। व्रत के और भी कई नियम हैं, त्यौहार और पर्व मनाने के भी कई नियम हैं, जिसमें से विचारों की शुचिता सबसे प्रमुख है। आप व्रत रहकर न सिर्फ़ शरीर की बल्कि अपने आत्मा और विचारों की शुद्धि करने का प्रयास कीजिए। कुछ लोग व्रत में सिर्फ़ व्रत में सिर्फ़ फलों का सेवन करते हैं और सोचते हैं कि मांस, मछली, मदिरा ये सब का सेवन नहीं करना चाहिए और तमाम शारीरिक व्रत रखने चाहिए उनको। लेकिन सिर्फ़ फलों और उनके सेवन से आप व्रती नहीं बन जाएँगे। भोजन का त्याग करने से भी आप व्रती नहीं बन पाएँगे अगर आपकी आत्मा शुद्ध नहीं है। अगर आप चोरी करते हैं, घूस लेते हैं, गलत काम करते हैं तो आप समझ लीजिए प्रकृति कभी आपको माफ़ नहीं करेगी। कहीं न कहीं उसका टेंशन आपको मिलेगा, नुकसान भी आपको ही उठाना है। सिर्फ़ फलों के सेवन, अन्न का न सेवन करना ही आपको मज़बूत नहीं बना सकता। अगर आप गलतियाँ करते रहेंगे, चोरी पे चोरी करते रहेंगे, माल कम तोलेंगे व्यापारी हैं तो घूस लेते रहेंगे अगर अधिकारी हैं तो तो इस स्थिति में आपका नुकसान तय है, कोई बचा नहीं सकता। आपके आने वाले कर्मों पे उसका प्रभाव पड़ेगा और आप हमेशा दुखी रहेंगे, यह एकदम कटु सत्य है। लेकिन आपको अगर व्रत रहना ही है तो निश्चित रूप से जितना प्रकृति ने आपको आवश्यकता दिया है मूलभूत, उसी का पालन कीजिए। अनावश्यक आवश्यकताओं के चक्कर में चोरी, डकैती या ज़्यादा पैसे का संग्रह, ये सब अगर आप करेंगे तो कोई भी नहीं बचा सकता। इसके साथ ही यह भी निवेदन है कि आप हमेशा अपने को शुद्ध रखें, उचित कार्य करें, ताकि लोगों का भला हो, आपका भी कल्याण होगा। जय हिंद साथियों।